Yes, market started.
Opening हुई और गैप अप है। अब ग्लोबल मार्केट्स के अगेंस्ट थोड़ा चल रहा है और हमारा मार्केट भी will open little bit, मतलब उनके अगेंस्ट ही मूव हो रहा है लास्ट थ्री फोर डेज से। जब वो बुलिश है तो भी हम गिर रहे थे और आज वो हल्का सा जब नीचे थे तो हम ऊपर जा रहे, तो because आज और कल अलग पॉइंट ऑफ व्यू से वो चलने वाला है। तो स्टार्टिंग में अभी क्योंकि बहुत बड़ी रेंज है कल की, तो फॉर जो नए ट्रेडर्स है या फिर जो बिगनर्स हैं, you will need to understand कि फर्स्ट हाफ में आपका रिस्क रिवॉर्ड फेवरेबल नहीं रहेगा, डिफिकल्ट रहेगा मार्केट में, है ना। कम रिस्क में अच्छा ट्रेड मिलने के लिए, स्पेशली इंडेक्स में। स्टॉक्स में जो रहेगा that momentum basis जब हमें मिलेगा तो will update, है ना।
Yes.
Okay, तो हमारे स्कैनर के हिसाब से कुछ स्टॉक्स अभी पुल डाउन पुल आउट हो रहे हैं, तो उनमें से अभी आ, आपका जो एक BPCL है वो हो रहा है, SRF आ रहा है, ये दो थोड़े से अभी मोमेंटम बेस इनमें एक बिल्डअप हो रहा है, बट अभी थोड़ा फाइव मिनट स्टार्टिंग का price action देखने के बाद then will we can look into it. Sectoral wise भी अगर हम देखेंगे तो सेक्टरल पैटर्न में भी मिक्स है, फार्मा डाउन है, IT down है, तो मेटल्स अप है, तो वहाँ पे भी थोड़ा मिक्सचर हमें मिल रहा है। वो सारे के सारे हेज सिस्टम्स ही रहेंगे।
सो यहाँ पे you can see this is the profit and multiple systems है, कुछ रेशियोज है, कुछ कैलेंडर्स है, कुछ कल के कॉल <clears throat> डेबिट्स जो थे जो कल एंड ऑफ द डे में स्क्वायर ऑफ हुए, आज कुछ वहाँ पे कैरी हो रहे हैं, राइट। सो उसके हिसाब से वी आर नेविगेटिंग इट कि लेवल्स पता है मार्केट की कहाँ पे, एंड uh, अभी जो है कॉल साइड रेशो भी है फोर्टी वन फाइव हंड्रेड जो कल बनाया था, forty two two hundred which is one into two का रेशो है, ठीक है। तो प्रॉफिट वहाँ पे अभी आ, अपना मार्केट में अभी we are playing direction also and range भी करेंगे। अगर मार्केट रेंज पकड़ेगा कल के बाद तो हम डायरेक्शनल वाले जो ट्रेड्स है उसमें निकल जाएंगे, और कल मार्केट अगर डायरेक्शन लेंगे तो रेंज वाले ट्रेड्स निकल जाएंगे। बट सब हेज्ड है, सब में रिस्क फिक्स है। ओके ठीक है, ओके तो बीपीसीएल और एसआरएफ अभी ये आ, दो है जो थोड़े से अभी आ, मतलब उनमें एक मोमेंटम दिख रहा है दिख रहा है वहाँ पे, राइट। उन पे then we have to focus. Bearish side तो इतना कोई ढंग के है नहीं, TechM एक है, TechM TechM एक है क्योंकि आईटी इंडेक्स डाउन है, तो यहाँ पे ये भी एक TechM में हम एक फोकस एक एक एग्रेसिव एंट्री यहाँ पे इस कैंडल डब्ल्यूआरसी के बाद ले सकते हैं। अरे ये क्या लगे, यस, रिस्क जो रहेगा एट पॉइंट्स का वहाँ पे रहेगा क्योंकि अच्छे वॉल्यूम से आ रहा है, एंड रिस्क रिवॉर्ड वहाँ पे अपना will be around eight points, ठीक है। इसमें स्पेस अच्छा है, अगर ये परफॉर्म किया तो बहुत अच्छा स्पेस में परफॉर्म करेगा, ठीक है। तो ये मूव करना भी चालू कर दिया, ठीक है। एट पॉइंट्स का रिस्क मैक्सिमम है उसमें, एंड रिवॉर्ड जो रहेगा first one S to one में आपको निकल जाना है, एट पॉइंट्स का देगा। तो TechM is our first bet, और जो पहला है अराउंड वी विल वन थाउजेंड फोर के आसपास निकलेगा। ये वन थाउजेंड का बी आर एन भी है, तो वन थाउजेंड फोर के पास आपका इसका एग्जिट होगा। तो ये भी स्कैनर से ही अपना ट्रिगर हुआ है TechM का, राइट। तो वो फास्ट चाहिए आपका, आप ऐसे वेट करोगे कि मैं पंद्रह बीस मिनट तो मोमेंटम निकल जाएगा, तुरंत चाहिए वहाँ पे। एंड uh, अगर आप मार्केट में देखेंगे यहाँ पे कैसा मोमेंट, अभी अगर में कुछ भी गड़बड़ लग रही है तो हम उसको जल्दी निकल भी जाएंगे, क्योंकि बजट है, इवेंट है, तो थोड़ा सा मार्केट विपसॉस मार सकता है, है ना। तो इसीलिए जो कर भी रहे मोमेंटम कम क्वांटिटी में करो।
तो ही आप अच्छे से वहाँ कर पाओगे। तो TechM sell side is our first bet, है ना। यहाँ पे हम आईटी इंडेक्स भी देख लेते तब तक। <clears throat> आईटी इंडेक्स क्या चल रहा है, आईटी इंडेक्स भी नीचे पुश डाउन हो रहा है, बट इसमें वॉल्यूम बहुत अच्छा मिला। यस, तो इफ़ फाइव मिनट्स का भी इसने अच्छा खासा एक ब्रेकडाउन बनाया, अगर ये नेक्स्ट कैंडल एक पुश डाउन होती है तो विद द नेक्स्ट कैंडल में ही हमें अपना रिवॉर्ड मिल सकता है, ठीक है। मतलब अगर जाना है तो इसके इसके नेक्स्ट कैंडल में वन थाउजेंड फाइव के आसपास आ गया तो वहाँ पे पार्शियली बुक करके ट्रेड को रिस्क फ्री करना है, फिर पीडीएल के हिसाब से वो आपका जो ट्रेड है वो ट्रेल हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट एक दो कैंडल में अगर देना है तो दे देगा वो, फटाक से दे देगा। तो एकदम बुकिंग फास्ट होनी चाहिए, उधर वो लिमिट ऑर्डर वगैरह का झंझट पालोगे तो वो रह जाएगा क्योंकि मोमेंटम फास्ट रहता है। बाकी यहाँ पे थोड़ा बीपीसीएल में एक ऊपर से सेलिंग वॉल्यूम भी आया तो <clears throat> वो थोड़ा सा गड़बड़ कर रहा है यहाँ पे, इसको कर लेंगे। इसको भी अगर वॉल्यूम वाइज अगर आ रहा है तो यहाँ पे भी हम अच्छा बाइंग वॉल्यूम अगर आ रहा है, क्योंकि आईटी इंडेक्स भी पीडीएल के आसपास है तो बाइंग वॉल्यूम अच्छा आ रहा है तो टेकएम भी एग्जिट हो जाए, क्योंकि अभी मार्केट डायरेक्शन दो दिन थोड़ा सा हमें कॉशियस खेलना है, है ना। बट अभी गिरेगा तो अभी नेक्स्ट ये अगर पीडीएल तक आएगा तो ये अपने टारगेट तक आ जाएगा। तो अभी भी वॉल्यूम बिल्डअप नहीं हुआ है टेकएम में, यू कैन सी बायर का वॉल्यूम नहीं है अभी तक, है ना, बायर अभी तक आया नहीं है, तो दैट इज़ गुड। अब अपने एंट्री प्राइस के आसपास ही वहाँ पे अब घूम रहा है। तो बीपीसीएल से रिजेक्ट हुआ, यू कैन सी यहाँ पे सेलर आया बहुत बड़ा यहाँ पे मार्केट में, तो बीपीसीएल का भी थोड़ा सा ये ये इनफैक्ट बीपीसीएल अभी जिनको एग्रेसिव करना है ये सेलिंग साइड भी ट्रिगर कर सकता है, रिस्क साढ़े तीन पॉइंट का, but only for our Old students this would be the risk. Risk अपन उतना भी नहीं रखेंगे, अपन डब्ल्यू आर सी के बेसिस पे ये रिस्क रख सकते हो, दो रुपये का रिस्क रहेगा। और रिस्क रिवॉर्ड वन एस टू वन, ये टारगेट पहला ये रहेगा थ्री फोर्टी फाइव पॉइंट फाइव। तो बी पी सी एल भी एक मोमेंटम रिवर्सल के डायरेक्शन में वहाँ पे हो रहा है, क्योंकि ये थ्री फिफ्टी के ऊपर ये एक ब्रेकआउट ब्रेकडाउन करके वहाँ पे आ रहा है, राइट। इसका टारगेट ये रहेगा which is around two S two one S two one का रिस्क रिवॉर्ड फर्स्ट, और बाकी का जो रहेगा फिर वो हाँ वुड बी दिस, है ना। तो ये ओल्ड स्टूडेंट्स के लिए जिनको ये मोमेंटम रिवर्सल पता है उनके लिए ही ये है। आपका कम रिस्क है यहाँ पे टू रुपीज़ का, और रिवॉर्ड भी अपने को फर्स्ट वन एस टू वन करके निकल जाना है। चलो, तो अभी यहाँ पे इसने मल्टीपल रिजेक्शंस लिया है टेकेम ने, अब गिरना है तो अभी नेक्स्ट एक दो कैंडल में गिर जाना चाहिए। चलो वापस आ रहा है नीचे, बी पी सी एल भी आ रहा है, get ready to book partially B P C L में, ठीक है। थ्री फोर्टी फाइव पॉइंट फाइव के अराउंड वहाँ पे आ गया, पार्शियली आपको बुक करना है, आ ही जाएगा वो, उसका नहीं। चलो आ गया, तो one S two one risk reward मिल गया, तो उसको अभी ट्रेड को रिस्क फ्री कर दो, तो सोचना नहीं है, फटाफट रिस्क फ्री करना है। एंड रिमेनिंग जो क्वांटिटी है, अब ये ब्लैक लाइन है, इसके ऊपर स्टॉप लॉस डाल के भूल जाओ उसको अब, क्योंकि अब जो है अगर ये मार्केट यहाँ से रिवर्सल ट्रिगर करेगा तो ये ब्लैक लाइन के ऊपर वो डब्ल्यू आर सी क्लोजिंग नहीं देगा और आपको बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट उसमें हो सकता है। बिकॉज अगर ये रिवर्सल देगा ना पूरा खा जाएगा, ये गैप फिल करने आ जाएगा which is ten points below, right. तो अब जो हमें रिस्क रिवॉर्ड हम टारगेट करेंगे, हम पूरा टारगेट करेंगे, या तो पीडीएस तक टारगेट करो जो one S two four risk reward है, या गैप फिल करो, वो अपने हिसाब से, है ना। आपको कंप्लीट प्राइस एक्शन वालों को एटलीस्ट पता है कि हम स्ट्रक्चर या उसके बेसिस पे आप कर सकते हैं, बट इसने वन एस टू वन दे दिया, आप ट्रेड रिस्क फ्री हो गया, ठीक है, एंट्री प्राइस से, तो ये ट्रेड अपना हो गया। नाउ टेकेम का जो रहेगा, टेकेम का जो रिस्क है वो आप नहीं लेंगे उतना बड़ा। अब रिस्क यहाँ पे इसका आपका चेंज हो जाएगा which would be above one zero one five, है ना। ये अब हम पूरा ऊपर तक नहीं रुकेंगे क्योंकि अब आईटी इंडेक्स गिर रहा है पीडीएल तक, अभी इसको आ जाना चाहिए। But BPCL can become a jackpot trade अगर ये रिवर्सल ट्रेंड में, मतलब फेक ब्रेकआउट में कन्वर्ट हो रहा है तो बहुत मज़ा आएगा इसमें। अब वो मार्केट की मर्जी है, ये ट्रेड हमारे लिए रिस्क फ्री हो गया है कि अगर आ भी जाएगा थ्री फोर्टी नाइन के ऊपर, नो प्रॉफिट नो लॉस में मैक्सिमम निकलेगा, ठीक है।
तो this is how momentum work नहीं कर रहा है तो हम रिवर्सल भी ट्रेड करते हैं बाद में, है ना, आपको दूसरे टाइम। अब TechM भी आ रहा है, तो ये है कि ट्रेड बनने से पहले कॉन्फिडेंस होना चाहिए क्या है ना। बाकी लोग जो है वो ट्रेड के बाद बहुत ज्ञानबाजी करेंगे, उससे कोई मतलब नहीं होता ना किसी को फ़ायदा होता है, राइट। बट यहाँ पे आपको पता है क्या है, एक प्रोसेस रहा, देन यू कैन सी। मैं दस stock डिस्कस नहीं कर रहा हूँ, तीन ही stock है, BPCL, TechM, SRF, और कोई stock ही नहीं है, right. For today this are the three stocks. अब बाकी के स्टॉक्स का मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, ठीक है। यहाँ पे भी अभी हमारा अच्छा चल रहा है, इसमें कोई इशू नहीं है। तो एटलीस्ट ये रहेगा कि अगर बजट हमारा अगर अच्छा है तो ये फिफ्टी, सिक्सटी, सेवेंटी के प्लस भी जा सकता है, if we get the exact execution. मतलब कल अगर हम बजट के लिए एग्जैक्ट हमें वो चीज़ें मिल रही है तो सबसे बेस्ट हो जाएगा। बट वो अब मार्केट के ऊपर है ना, वो हम कभी भी प्रेडिक्ट करके नहीं चलते कि ऐसा होना चाहिए, राइट? अब यहाँ पे वॉल्यूम डिप हो रहा है BPCL में, तो अब उसका जो रहेगा फॉल आ गया तो सीधा ये कैंडल डे लो है, तो जो कंजर्वेटिव है वो डे लो पीडीएच पे बुक कर लो, मतलब डे लो पे बुक कर लो आप, फिर भी आप डे लो पे भी बुक करोगे रिमेनिंग क्वांटिटी तो भी आपको one S two three risk reward मिल रहा है, बहुत बढ़िया है वन एस टू थ्री, मजाक नहीं है, राइट। और TechM में अब जब हम अब निकलेंगे तो TechM में इसके ऊपर डब्ल्यू आर सी दे दी वन मिनट में, तो फिर फिनिश हो गया वो ट्रेड, क्योंकि अब वो मोमेंटम उसका थोड़ा सा आईटी इंडेक्स क्योंकि पीडीएल के पास के नीचे नहीं जा रहा है, तो इसको थोड़ा सा ये एसआरएफ में वॉल्यूम नहीं आ रहा है, तो इसमें तो अभी कोई ट्रेड नहीं है, वॉल्यूम मिसिंग है, है ना। और TechM थोड़ा सा कि पीडीएल आईटी इंडेक्स पीडीएल के नीचे नहीं है, इसलिए थोड़ा सा ये रुक रहा है, हमें वॉल्यूम दिख रहा है थोड़ा ये, हम ये निकल जाएंगे क्योंकि थोड़ा ये आ, फिर then it will become dicey and unnecessary हमें नहीं रुकना है। चलो, तो this would be BPCL का चार्ट गौरव डाल देना, है ना। हेलो गौरव, आवाज़ आ रही है ना? है क्या विवेक?
हेलो हेलो ओके हाँ yes yes I got I think I I got muted.
हाँ, BPCL का चार्ट डाल देना बोला इन लोगों के लिए। हम्म। और TechM का भी जस्ट हार्डली हम लोग अभी जो पहले आठ रुपये का रिस्क था, अब हम सिर्फ ढाई रुपये का रिस्क ले रहे हैं, ज़्यादा रिस्क नहीं ले रहे। देखो तो यहाँ पे अब this is how you have to play smartly, नहीं तो एक्टिव होने आपको ट्रेड जब आप कर रहे हो momentum, you have to be very active. मतलब इट्स लाइक कि प्रेजेंस ऑफ माइंड आपका अच्छा होना चाहिए, अवेयरनेस अच्छी होनी चाहिए कि हाँ कब वर्क कर रहे हैं, नहीं नहीं तो हाँ यार चलो देखते हैं क्या है। ये आईटी इंडेक्स पीडीएल ब्रेक करेगा तो धड़ाम से ये गिर जाएगा, और यहाँ पे जब ये गिरेगा वन ज़ीरो फाइव के आसपास तो लॉक करके रख लेना है, ठीक है।
तो अब हमारा जो अपडेटेड रिस्क है वो सिर्फ 2.5 रुपीज़ का रिस्क है। अगर ये वर्क करेगा तो वर्क करेगा, नहीं करेगा तो विल बी आउट। इसका जो भारत BPCL का जो ट्रेड है वो नो लॉस नो प्रॉफिट वाला मैक्सिमम हो जाएगा, ऊपर आएगा वो टाइम पास करेगा, वॉलेटिलिटी देगा, हम निकल जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर नीचे जाएगा रिवर्सल ट्रिगर होगा, ट्रैप देगा, तो will make money, right. That is how trading has to be done in a systematic manner, right. बस। और बाकी ये इसमें कोई वॉल्यूम नहीं आ रहा है तो अभी तो मैं इसमें कुछ भी नहीं कर रहा हूँ। SRF को we will not pay attention to it. कोई वॉल्यूम देख के देखिए रहा, बिल्कुल वॉल्यूम नहीं आ रहा है, कुछ भी वॉल्यूम नहीं है। इसलिए क्या कर रहे हैं ना, नीचे ऊपर नीचे ऊपर, बस टाइम पास कर रहा है थोड़ा। TechM में भी वैसे वॉल्यूम चला गया अभी, और BPCL में भी वॉल्यूम थोड़ा डिप हो रहा है। तो ये इसीलिए कि अपने इंडाइसेस भी, बैंक निफ्टी फ्लैट हो गया, निफ्टी फ्लैट हो गया, बहुत सारे सेक्टरल इंडाइसेस फ्लैट हो गए, राइट। तो इसके वजह से थोड़ा सा ये रुक रहा है। मार्केट का ओवरऑल जो थीम है वो थोड़ा स्लो डाउन हो गया, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पे अलर्ट डाल देंगे 349 पे और डे लो पे अलर्ट डाल देंगे और हमारा काम इसमें ख़त्म हो गया। इसमें एक अलर्ट डाल देंगे, जब आएगा तो देखेंगे, या फिर 106 के नीचे थोड़ा सा अलर्ट डाल देंगे, हो गया। तो ये दो stock को आप जहाँ अलर्ट बजेगा वो देखेंगे अभी। बाकी का जो नेक्स्ट फोकस रहेगा अभी इंडेक्स में तो कुछ है नहीं वैसे, अभी वो घूम रहा है वहाँ पे, उसका भी वॉल्यूम डिप हो गया। आज विक्स राइजिंग है <coughs> बट ढाई तीन परसेंट ही राइजिंग है, तो उतना कुछ उसका बड़ा इम्पैक्ट नहीं दिख रहा है, क्योंकि जब मार्केट गिरेगा, डे लो ब्रेक करेगा बैंक निफ्टी या निफ्टी, तब आपको वहाँ पे उसका वो राइजिंग मतलब वो बढ़ेगा फिर, तब तब तक नहीं बढ़ेगा, ठीक है,
trading में तभी मजा आएगा आपको ट्रेड करने में जब आपको रिस्क रिवार्ड रेशो काफी फेवरेबल होता है, मतलब आप उसे कर पाओ। अभी यहाँ पे भी आप देखोगे तो लाइक BPCL में इनिशियल रिस्क बढ़ा था, बट यदि स्ट्रक्चर पॉइंट और WRC को हम लोग वहां पे देखें तो WRC के साथ वहां पे रिस्क ओनली टू रुपीज का था, मीन्स नियरली।
नीचे गिरना पड़ेगा, है ना। टारगेट वन जो है उसने दे दिया। अब IT index PDL के नीचे गिरेगा दिया, अब सीधा स्टॉप लॉस डाल दो, यहाँ पे ऊपर ये अलर्ट डाल दिया और अब नेक्स्ट अलर्ट मैं डाल देता हूँ हज़ार के ऊपर। अब देखते हैं जहाँ पे आएगा वो आएगा। अब हो गया। तो सिंप्लीफाइड, वो stock को देखना भी नहीं है, हमने एक बार डाल दिया, अलर्ट डाल दिया, वो अपने तरफ से मूव होगा, क्योंकि जब तक आप stock को देखते रहोगे आपको हमेशा योर माइंडसेट आपका डाइवर्ट होते रहेगा और आप प्रोसेस को भूल के इमोशंस पे काम करना चालू करते हो। तो वो सबसे हमारा फर्स्ट स्टेप हम जो सिखाते हैं वो है कि you have to learn to trust the process, right. आप वो नहीं कर पा रहे हो तो आप कभी भी लाइफ में trading नहीं कर पाओगे, ये गारंटीड है। डजेंट मैटर आप कितना टैलेंटेड है, आपका आईक्यू लेवल क्या है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, राइट। बट अगर आप प्रोसेस पे ट्रस्ट कर रहे हो और रिस्क रिवॉर्ड अच्छे से मैनेज कर रहे हो तो आपको किसी चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, मार्केट बराबर आपको पैसे दे देता है, है ना। तो ये उसने काम कर दिया अपना। एंड now आप मोमेंटम स्पेसिफिक कोई और ट्रेड नहीं करेंगे, दो हो गए अपने। अब now we will play for higher reward, क्योंकि अब ट्रेड से तो पैसा बन गया। अब या तो ये ब्लैक लाइन जो ड्रॉ की है दोनों केस में, ये ब्लैक लाइन के ऊपर जाएगा तो वो एग्जिट, और अगर ब्लैक लाइन के ऊपर चला गया, मतलब नहीं गया वो, तो पॉसिबल है कि होल डे वो ट्रेंड दिया में, मतलब वो अब मार्केट के ऊपर है, है ना। तो वी वोंट इंटरफियर अभी उसमें। बैंक निफ्टी भी फोर्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड मतलब फोर्टी थाउजेंड के ऊपर आ रहा है। कल बहुत अच्छी उसने डब्ल्यू आर सी बनाई है बैंक निफ्टी की। तो अभी ये stock को बार बार देख के कोई मतलब नहीं है, इनको अभी हम छोड़ देंगे वैसे अपने उनके हाल पे। हमने अपने अलर्ट्स डाल दिए एंड हमने अपने स्टॉप लॉस ट्रेल कर लिया। ये बहुत अच्छा आरली है, तो वॉल्यूम भी उसका बहुत अच्छा है, तगड़ा है। बट जो कल डाउट सॉल्विंग में मैंने मेंशन किया था, जिन लोगों ने देखा है वो देख लो। बजट के लिए ये कैंडल इंपॉर्टेंट नहीं है, ये रेंज इंपॉर्टेंट है, विच इज़ मार्केट ने दोनों साइड विक बनाया है फोर्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड से थर्टी नाइन सेवन हंड्रेड पे, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। कल यहाँ पे काफ़ी वॉलेटिलिटी आ गया, मार्केट ने दोनों साइड के स्टॉप लॉसेस खाए, राइट। बजट के पहले जिन लोगों ने पोजीशंस इनिशिएट की है, long positions keeping stop loss below forty thousand, और जिन्होंने फोर्टी थाउजेंड के नीचे शॉर्ट पोजीशंस इनिशिएट की थी कीपिंग स्टॉप लॉस अबव क्या forty thousand two hundred, three hundred, four hundred, है ना, तो या फिर फाइव हंड्रेड। देखो आज का हाई क्या मारा उसने, सिक्स हंड्रेड। तो ये सब लोग यहाँ पे ट्रैप हो चुके हैं, ठीक। चैट में अभी आप आ, मत डालिएगा, मैं डाउट्स के लिए चैट में आपको टाइम स्लॉट दूंगा जब मार्केट थोड़ा हमारा रिलैक्स रहेगा, टेन थर्टी एलेवन स्टार्टिंग में, क्योंकि मेरे को फोकस करना पड़ता है तो मैं चैट पढ़ूंगा भी नहीं स्टार्टिंग के वन आवर, राइट। तो प्लीज़ उसको आप अपना तब डालिएगा, फिर तब हम आराम से fifteen twenty minutes doubt solving आराम से लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, राइट। तो अभी बैंक निफ्टी में कोई व्यू नहीं है, बट क्योंकि वॉल्यूम नहीं है, ना ही कुछ डब्ल्यू आर सी आ रही है मार्केट में, वो बस ये रेंज में अभी थोड़ा टाइम पास करेगा। तो इस रेंज में जो है वो बस एक ही चीज़ आप कर सकते हो, या तो आपको न्यूट्रल खेलना है तो स्ट्रैडल स्ट्रैंगल खेलो, बट मोमेंटम आ रहा है तो लूजिंग लेग आपका बहुत जल्दी निकलना चाहिए, है ना।
बट अगर नहीं, आप नए हो तो स्ट्रैडल स्ट्रैंगल मत खेलो, है ना। आपको अगर है प्रॉफिट है, एक्सपीरियंस है तो ही खेलो, क्योंकि इवेंट है तो थोड़ा सा कंजर्वेटिव ही खेलोगे तो बेटर रहेगा। ओके ठीक है, तो ये चीज़ आपको समझ में आनी कि trading तुक्केबाजी नहीं होती है, trading एक पूरा एक लॉजिकल प्रोसेस होता है, है ना।
यस।
जिनको समझ में नहीं आती ना वो उनको ही तुक्केबाजी लगती है, जिनको समझ में आती है वो कभी भी trading को उस तरीके से गैम्बलिंग नहीं, क्योंकि आप हर चीज़ में एक रिस्क रिवॉर्ड मैनेज करके चलते हो, हर चीज़ में आप एक प्रोसेस को ट्रस्ट करके आगे बढ़ते हो, राइट। अब यहाँ पे जो है आ, बहुत अभी प्रेडिक्ट करेंगे नहीं 900 तक आएगा, 950 तक आएगा, हमें कोई मतलब नहीं है। वो 900 पे आए या 1000 के ऊपर से रिवर्स हो जाए, वी डोंट केयर, वो मार्केट के ऊपर है, है ना। हमने सिंपल चीज़ है कि आपने दुकान खोल ली है, आपने सामान वहाँ पे रख लिया है, अब कितने गिराए आएँगे वो डिपेंड करो, ज़्यादा उस पर आपको स्ट्रेस देने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट अपने टर्म्स पे देगा, उसको देना है one S to one risk reward, one S to one देगा, उसको देना है one S to ten risk reward, वो वन एस टू टेन देगा। उसको स्टॉप लॉस हिट करना है, वो स्टॉप लॉस हिट करेगा। हमारा काम है कि we have followed the process by the book. Risk one percent से कम था, जैसे आठ रुपये का रिस्क है, वन परसेंट से ज़्यादा रिस्क लेता नहीं हूँ मैं। एट रुपीज़ का रिस्क था which is less than one percent, तो वो हमने ले लिया, वो ट्रिगर हो गया, जल्दी कैप्चर हो गया ट्रेड। लेट कैप्चर होता, जैसे अभी कैप्चर होता तो प्रॉब्लम होती कि फिर आ, हम लोगों का उतना प्रॉफिट मिक्स मिस हो जाता। तो टाइमिंग हमारी सही थी, सेक्टोरल मूवमेंट उस डायरेक्शन में वो भी सही था, कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट। इसका एनर्जी का देखते हैं, इसका क्या है चल रहा है, सी एन एक्स एनर्जी, ओके, ये भी अभी थोड़ा सा बेस बना के ऊपर आ रहा है, इसलिए बी पी सी एल भी अभी धीरे धीरे ऊपर आ रहा है। तो बी पी सी एल थोड़ा होता भी है stock वैसा। चलो, तो यहाँ पे ये स्टॉप लॉस किसी ने डाल दिया होगा, है ना, जिसको अभी एग्जिट करना है एग्जिट भी कर लो अपनी उम्र के, और जिनको अगर प्रोसेस है तो प्रोसेस के हिसाब से वहीं पे स्टॉप लॉस अपना इसके ऊपर पड़ा रहेगा, which is high of this W R C के ऊपर। हाँ, आएगा तो हिट करने दो, नो प्रॉफिट नो लॉस में ये ट्रेड खत्म।
यस गौरव, तुम कुछ बोल रहे थे, you can say.
Yes, तो <clears throat> आपने वही देखा कि बीपीसीएल में जो रिस्क था वो रिस्क काफी रिड्यूस किया था with the help of the WRC। तो सही टाइमिंग भी हमें मतलब, अ, मार्केट में पता।
Now has given the 1000 के अराउंड आ गया, जो आपका सेकंड टारगेट है। 1000 बिग राउंड नंबर है तो आइडियली टारगेट बन जाता है, और उसने लो हिट कर दिया 1000.2 का। तो वन एस टू वन पॉइंट, जो फाइव है, मैक्सिमम रिस्क जो एट रुपीज़ का था उसका उतना मिल गया, राइट। आप कंजर्वेटिव को निकलना है तो वन थाउजेंड बी आर ए निकल भी सकते हो, या फिर आप स्टॉप लॉस, आप ट्रेल हो जाएगा यहाँ पे नहीं, आप ट्रेल हो जाएगा, ब्लैक लाइन नीचे आ जाएगी विच इज़ 1008 पे, मतलब अगर ट्रेड अगर एग्जिट होगा तो आप प्रॉफिट में एग्जिट होगा, which was the nearly target one, है ना। अब यहाँ पे आ जाएगा जिनको आप कैरी करना है, रिमेनिंग जिनको एग्जिट करना है, अच्छा रिस्क रिवॉर्ड मिल गया है, यू कैन एग्जिट, वो अपने आप ग्रीड के हिसाब से आप करो आप। अब इसका जो नेक्स्ट टारगेट रहेगा हाइकेनाशी में, अगर हम नॉर्मल इसमें देखेंगे तो ये 985 तक भी आ सकता है, विच इज़ जैन के मंथ के लोज है, जैन मंथ के लोज है, तो वहाँ तक भी आ सकता है वो। तो उसके लिए अगर खेलना है 985 तक तो फिर धीरे धीरे ट्रेल करके जाना पड़ेगा। तो अब जो ब्लैक लाइन है 1000 के अराउंड पे यहाँ पे आ गई, and this is where final आप उसको होल्ड करना है 985 तक, जो एग्रेसिव है वो होल्ड कर सकते हैं, रिमेनिंग जिसको निकलना है वो निकल भी सकते हैं, है ना। फेक ब्रेकआउट मार्केट में निकल रहा है, क्योंकि मार्केट ये इसीलिए अगर बना रहा है, ये इन लोगों के ऊपर स्टॉप लॉसेस का है, यू कैन सी जो ये प्लेयर्स है, जिन लोगों ने सेलर्स ने इसके ऊपर स्टॉप लॉस रखा है 350 के ऊपर, देखो ये स्टॉप लॉस हंट करके आया। अभी तो सिर्फ एक ही मिनट है तो 1 आवर हो गया और इतना बड़ा विक बना है, है। तो इसीलिए वो भी एक है, हायर टाइम फ्रेम का भी आपको अंडरस्टैंडिंग होना इंपॉर्टेंट। तो trading ऐसी नहीं है कि आप सिर्फ कोई भी चीज़ कहीं भी आपके इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। हायर टाइम फ्रेम का भी अंडरस्टैंडिंग इंपॉर्टेंट है। जब मार्केट इसके ऊपर गया तो मैंने लोअर टाइम फ्रेम में वही ऑब्जर्व किया है ना। यहाँ पे देखो ये लेवल दिख रहा है, ये जो, जो मैंने यहाँ पे डाला था, यहाँ से सेल ऑफ स्टार्ट हुआ 349 के ऊपर। तो यहाँ पे देखो क्या हुआ, मार्केट ऊपर गया, उसके बाद वॉल्यूम देखो यहाँ पे कितना ज़बरदस्त वॉल्यूम आ रहा है। तो उससे क्या समझ में आ रहा है कि जो हायर टाइम फ्रेम का सेलर है वो मार्केट में रिटर्न कर रहा है, तो हमने उसको लोअर टाइम फ्रेम में कैच किया है ना। बट लेवल इंपॉर्टेंट है, इसीलिए जब यहाँ से अगर सेल ऑफ होगा ना तो वो बहुत तगड़ा सेल ऑफ फिर स्टार्ट होगा, और ये can become one best trade बन सकता है ये, मतलब it can also surpass reward of TechM। अगर ये सेलर अब बजट है तो वो पता नहीं कि आज आएगा कल आएगा, वो मार्केट के ऊपर है, बट अगर वो आज ही आ रहा है तो यहाँ से वो सीधा सेल ऑफ आ जाएगा और यहाँ तक भी आ गया थ्री थर्टी नाइन, थ्री फोर्टी तो छोटी बात नहीं है। दो रुपये के रिस्क में और क्या एक्सपेक्ट करोगे आप? दो रुपये के रिस्क में हमें अगर वो आठ नौ रुपये का रिवॉर्ड दे रहा है, बहुत बढ़िया चीज़ है। उससे ज़्यादा एक्सपेक्टेशन करे मतलब नहीं, मतलब बहुत one S two four is too good. और उसके नीचे अगर ये सेल ऑफ कभी मार्केट अभी क्योंकि बैंक निफ्टी भी नीचे आ रहा है, अगर वहाँ से सेल ऑफ कंटिन्यूड रहता है तो फिर वो फिर one S two ten fifteen और ऐसी ऐसी केस में पैसा आपका फिर मल्टीप्लाई होगा, है ना। तो वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, पैनिक नहीं करना है, सिस्टमेटिकली करना है और काम करना है। अब TechM का यहाँ पे ट्रेल कर लो और ट्रेड अभी रिस्क फ्री हो गया, मतलब प्रॉफिट में ही हो गया, रिस्क फ्री भी क्या, एग्जिट भी होगा, स्टॉप लॉस भी ट्रेलिंग अपना प्रॉफिट में आ गया। और कंजर्वेटिव के लिए तो कंप्लीट एग्जिट बोल दिया है थाउजेंड पे, है ना। कंजर्वेटिव मतलब वो लोग हैं जो नए नए लोग हैं जिनका प्रॉफिट बिल्डअप नहीं हुआ है, उनको सेटअप पे ट्रस्ट नहीं है या उनका इमोशनल माइंडसेट पूरा हिला हुआ है, तो उन लोगों के लिए टारगेट टू आ गया, बुक कर लो, निकल जाओ ट्रेड से। वो दो महीने हम ये करवाते हैं कि आपको टारगेट टू पे तो कंप्लीट बुक करना ही करना है, क्योंकि पहले आपको थोड़ा प्रॉफिट बिल्डअप करना है अपना, उसके बाद बाकी की चीज़ें बाद में। चलो बैंक निफ्टी भी नीचे आ, आ गया है फोर्टी थाउजेंड थ्री हंड्रेड के अराउंड, वो भी अब बट वॉल्यूम नहीं है बिल्कुल भी इंडेक्स में, हाँ, इसीलिए टाइम पास चल रहा है। तो BPCL का अलर्ट तो डाल दिया हमने, वापस एक इसके ऊपर अलर्ट डाल देता हूँ। अब उसकी मर्ज़ी जहाँ जाना है उसको। आरली तो बहुत बढ़िया विक, मतलब अच्छी विक बन गई, तो अब रिवर्सल देना है तो देना चाहिए, बट अगर वापस ऊपर जा रहा है फिर छोड़ दो उसको, फिर एग्जिट हो जाएगा। बट अगर यहाँ से रिवर्सल दे रहा है तो फिर तो बहुत बढ़िया हमें मूव आ जाएगा, क्योंकि ये सेलर एक्टिवेट हो जाएगा जिसने ट्वेंटी फिफ्थ ट्वेंटी सेवन Jan को पूरे रेंज को ब्रेक डाउन किया। तो अगर ये सिर्फ स्टॉप लॉस हंटिंग वाला केस है तो मार्केट यहाँ से BPCL रिवर्स चले जाएगा, ऊपर नहीं आएगा। इस कैंडल के ऊपर अब सेलर उसको आने नहीं देगा। अगर ये स्टॉप लॉस हंटिंग वाला केस नहीं है और it is a case of time pass sideways जाना है उसको या ऊपर जाना है, तो वो फिर अपना टाइम पास जो है वो करता रहेगा। ठीक है। तो अगेन रिस्क हमारा था अराउंड मैक्सिमम टू रुपीज़ के अराउंड रिस्क था, वो हमने लॉक कर लिया है और उसने टू रुपीज़ के रिस्क में थ्री रुपीज़ का रिवॉर्ड दे दिया। One S two one point five तो वैसे ही वो दे चुका है। अब रिमेनिंग वो हम बुक कर चुके हैं पार्शियली, रिमेनिंग विल ट्रेल, है ना। बाकी निफ्टी भी टाइम पास है, निफ्टी में भी कुछ कमेंट करने लायक कुछ है नहीं वैसे, वो पूरा लो वॉल्यूम में मूव होना।
तो आज लाइव सेशन ग्यारह बजे एंड करेंगे, है ना, बिकॉज थोड़ा सा मुझे एक दूसरा काम भी है, तो एलेवन ओ क्लॉक को एंड करेंगे। कल बजट है, tomorrow will also have live session. कल थोड़ा लंबा कर सकते हैं बजट के एंड तक, एक बजे तक, तो कल मज़ा आएगा और, है ना। बट प्रोसेस सेम ही रहता है, बजट रहे नहीं रहे हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता, process of how we trade will always remain the same. ठीक है,
You can also do it. तो लोग इन्फ्लुएंस होते हैं पीएनएल देख के, तो वो नहीं होना है। You have to stick to the system. Correct Gaurav ji?
वो म्यूट पे चला हुआ लगता है उधर।
हम्म।
यस, मुझे कुछ बोल रहे हो क्या भूषण जी?
नहीं नहीं, मैं बोल रहा था कि <laughs> वही ब- बताया जो मैंने उसी का बोल बोल रहा था, बराबर है ना?
नहीं नहीं विवेक
हाँ हाँ हाँ, right right,
You to stick to the process.
Exactly.
Trade करो, अरे पाँच छः परसेंट का मूव आ रहा है, बट वो अपोजिट डायरेक्शन में मूव आता है ना, तब फिर आपको और ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, है ना। तो उसको अवॉइड करना है, specially because we have to think of our capital first. और जिस तरीके के अभी इवेंट्स चल रहे हैं इन स्टॉक्स में, तो थोड़ा सा हमेशा मैनिपुलेशन काफ़ी इजीली मतलब उनमें होता है, राइट। सेम लाइक जोमेटो, पेटीएम, ये सब जो स्टॉक्स थे इनमें भी सब ये मैनिपुलेशन ही हुआ है, क्योंकि वो सब वैल्यूएशन कुछ भी करके आईपीओ लेके आए जो कि जस्टिफाई भी नहीं होता। तो सिर्फ न्यूज़ पे जो है उस पर आप बिलीव करोगे तो कभी भी मार्केट में पैसा नहीं कमा। हाँ, उनका <clears throat> मेन चीज़ है कि आपको वो देखना पड़ता है कि अगर आप इन्वेस्टिंग के लिए कर रहे हो तो फंडामेंटली भी वो अच्छा होना चाहिए। अब अदानी सामान अभी स्टॉक्स जिन्होंने पहले इन्वेस्ट किया उनके लिए सही है, बट जो अभी देख रहे हैं वो मतलब सिंपल चीज़ है कि रॉन्ग अप्रोच है वो। यहाँ पे भी जिन्होंने भी आईपीओ डाला हो तो बर्बाद ख़त्म ही हो गया कि वन फोर्थ हो गया आईपीओ का प्राइस, तो वही उसका वैल्यूएशन ही गड़बड़ था स्टार्टिंग से। इसका जोमेटो सब एक एक साल में इनके वैल्यूएशन डबल करके आईपीओ लाया गया था, तो वो तो सस्टेन ही नहीं हो गया ना। एक सौ वन सिक्सटी का हाई मार के अभी फोर्टी पे आ गया, चांस ही नहीं। सब ये नाइका वगैरह, तो ये सब जो होता है ये सब बड़े फंड्स जो होते हैं these big funds pump and dump करते हैं, तो उन्होंने यहाँ पे पंप किया stock को, कुछ हफ्ते संभाला, जैसे ही उनका पर्पस सॉल्व हो गया, ये 400 का stock अभी हुआ है 130 पे आ गया और अभी भी डे लो पे ओपन हुआ। तो ये फिर इसमें रिटेल लोग अटक जाते हैं कि just because they hear all the positive news about it, है ना। तो ऐसे नहीं करना है, न्यूज़ फ्लो पे आपको मार्केट में रिएक्ट नहीं करना है, सिर्फ स्ट्रक्चर या इवेंट बेस्ड पे आपको आ रहा है तो ये आप ट्रेड करो, नहीं तो फिर इन्वेस्टमेंट के लिए क्वालिटी स्टॉक्स में स्टिक रहो, जो अच्छे अच्छे स्टॉक्स है, आई सी आई सी आई अपने, जब ये करेक्शन आएगा H D F C bank, Tata Motors आपके, या फिर जो रिलायंस है, इंडेक्स ई टी एफ्स है, जब करेक्शन आएगा उनमें जाएंगे फिर, है ना। वैसे वैसे इसमें आप अवॉइड ही करोगे तो बेटर रहेगा, क्योंकि इनमें अगर चाहिए तो आपको फंडामेंटली भी stock मतलब रीडिंग आपको करते आनी चाहिए, और जो फंडामेंटल ओवर वैल्यूड stock है वो रिटर्न्स कभी नहीं देंगे आपको, है ना। शॉर्ट टर्म जब मार्केट बोली से दे देंगे, बट जब भी मार्केट थोड़ा अनस्टेबल होता है सबसे पहले करेक्शन उनमें ही स्टार्ट होता है। सो BPCL अभी डे लो ब्रेक कर दिया, तो विच इज़ गुड न्यूज़, है ना। एंड uh, अब अगर यहाँ तक वो आ रहा है तो 341, अभी उसने one S to two risk reward तो दे दिया, बट अभी कंटिन्यूड रहेगा तो it is good. And TechM भी अभी वहाँ पे थाउजेंड के आसपास ऊपर नीचे टाइम पास कर रहे हैं। चलो तो we'll start 15 minutes doubt solving के लिए। Just a minute, you guys can type in the chat window आपकी जो क्वेरीज है। Proper online session will conducted. No, complete price action में ऑनलाइन सेशंस ही होते हैं proper, recorded sessions you will get, मतलब उसी सेशन का रिकॉर्डिंग मिलता है, but we don't have completely पहले से गेम चेंजर में जैसे रिकॉर्डेड रहता है कि वो do it yourself program ज़्यादा है, वहाँ पे एवरी सेशन ऑनलाइन और लाइव होता है, और उसके बाद उस सेशन में you can ask your queries also, because that is the always the best way of learning कि क्वेरीज तभी के तभी रिजॉल्व हो तो वो बेटर है। और प्रीवियस वीक लो, बस यही चीज़ सफिशिएंट है। एक फेब के बाद न्यू बैच कब से होगा वो अनाउंस हो जाएगा, बिकॉज uh, जब पिछला uh, जब सेशंस कंप्लीट हो जाते हैं उसके बाद ही न्यू अनाउंस बैच का अनाउंसमेंट होता है, तो वो जब भी होगा तो will get. Should I trade on the budget day? I am a very beginner.
आप बजट डे पे in a way you should trade with hedge. अगर आप कर रहे हो एक लॉट में करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। रिस्क अपना डिफाइन रखो, जैसे पर ट्रेड आपका जो कैपिटल रहेगा टू परसेंट मैक्सिमम रिस्क लो। एंड uh, अगर समझ में आ रहा है मूव या इस as per the setup it is coming, जैसे आपको अगर बजट के बाद कोई आर ई बी बेस बिल्डिंग के बाद ब्रेकआउट आ रहा है तो डेफिनेटली ट्रेड कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसमें फियर नहीं होना। बजट डे में ऐसा नहीं कि आपको डर से ट्रेड करना है, वो मैटर नहीं करता। बस वही है कि प्रॉब्लम उन लोगों को होती है जो मूवमेंट के पहले बायस बनाते हैं हमेशा। जैसे कि अगर किसी ने बायस बनाया कि हाँ ये बी पी सी एल अभी यहाँ पे डबल टॉप बना लिया, तीन सौ ब्रेक करेगा डाउन साइड, वो गलत है। बिकॉज कल अगर कुछ अनाउंसमेंट्स वैसा आ गया या कुछ बजट में आ गया तो ये यहाँ से रैली स्टार्ट करेगा और ये ऊपर भाग जाएगा, राइट। तो बायस ही डेंजरस होता है। trading करना उतना डिफिकल्ट नहीं है, अगर आपका रिस्क मैनेज है तो फिर वो बजट डे हो नहीं हो फ़र्क नहीं पड़ता। बस वही है कि आपको रिस्क रिवॉर्ड फिर बहुत अच्छा मिल सकता है, क्योंकि अगर वहाँ से ट्रेंड स्टार्ट हो गया बजट के बाद से, तो जो हमने one S two risk reward market generally one S to two three या फोर तक मैक्सिमम देता है, तो बजट डे में one S to ten, one S to twenty तक भी चले जाता है, क्योंकि वो डायरेक्शन जब आएगा तो कभी कभी बहुत स्ट्रांग आता है, है ना। तो वो चीज़ रहेगी कि जैसे दो साल पहले आपने देखा होगा बजट लास्ट लास्ट ईयर का बजट में कुछ इतना मूवमेंट आया नहीं मार्केट में ढंग का, बट दो साल पहले जो था ट्वेंटी ट्वेंटी वन में काफ़ी ज़बरदस्त कैंडल बनी, वहाँ पे मार्केट ने काफ़ी अच्छा मूवमेंट दिया। उसके पहले ट्वेंटी ट्वेंटी के बजट में सेल ऑफ आया था, राइट। तो उससे वहीं से मार्केट एक्चुअली गिरना धीरे धीरे चालू हुआ था। बजट जो आपका डे था ट्वेंटी ट्वेंटी के अराउंड, तब तो कोविड का था बट इंडिया में नहीं था, तो वहाँ से गिरना चालू। तो एक्चुअली जो पूरे ईयर का जो एक थीम होता है वो फर्स्ट फेब के बाद डिसाइड होता है। अगर फर्स्ट फेब के इवेंट के बाद मार्केट्स नए हाइस बना रहा है तो मतलब एक बिग प्लेयर्स फंड्स आ रहे हैं मार्केट में, तो विच इज़ लाइक कि उस साल करेक्शन होना फिर डिफ़िकल्ट होता है, है ना। बट अगर यहाँ से मार्केट नया हाइज नहीं बना पा रहा है या अच्छा वीकली में डब्ल्यू आर सी नहीं बना पा रहा है और सेल ऑफ आ रहा है, तो फिर वो थीम करेक्शन बेसिस पे हो जाएगी कि इस साल मार्केट साइडवेज टू करेक्शन मतलब फिर रहेगा, है ना। तो वो कल के बाद फिर धीरे धीरे नेक्स्ट बजट के next one week one two weeks में वो पिक्चर क्लियर हो जाती है for long term players. Short term के लिए तो कोई नहीं, हम जैसे ट्रेड कर रहे हैं स्ट्रक्चर बेस्ड, जोन बेस्ड, आपका आ, अगर जो आप सिस्टम बेस्ड ट्रेड कर रहे हो उनके लिए तो just another day. Only thing is कि रिस्क एक्सीड नहीं करना। अगर बहुत ज़्यादा बड़ी कैंडल बन रही है शॉर्ट टर्म मतलब छोटे टाइम फ्रेम में, तो उसके पीछे नहीं भागना, बस, बाकी कोई नहीं।
Is it the right time to accumulate Nifty ETF? नहीं, निफ्टी ईटीएफ अगर एक्यूमुलेट करना है लॉन्ग टर्म के लिए तो उसके लेवल्स मेरे बहुत क्लियर है। मैं आपको अगर जो आ, आ, मेरे अगर पॉइंट ऑफ व्यू से what when I will be accumulating, तो for me I will go to accumulate Nifty only when ये इसका ऑल टाइम हाई है which is 18,800 minimum it will form, ये fall over here which is 15,500 के नीचे। This will be the first level of accumulation. और उसके बाद फिर सेकेंड लेवल ऑफ एक्यूमुलेशन रहेगा 14,000 के आसपास, तो जहाँ मार्केट 35-40% गिरेगा। तो ये दो पॉइंट्स हैं। इसके पहले निफ्टी ईटीएफ करना कोई मतलब उतना सेंसफुल नहीं लग रहा है। आप एसआईपी करना है, नॉर्मल एसआईपी कर सकते हो, बट बल्क फंड्स तो इन दो लेवल्स पे ही आई विल बी पुटिंग। जब निफ्टी आएगा, वो कब आएगा उसके हिसाब से वो करेगा, right. That that is like उसके ऊपर है। तो will do UPL any R E B B trade, okay. नहीं, अभी फोर कैंडल्स बनने के उसके वन टू थ्री बने अभी, ये चौथा बन जाएगा तो फिर उसके बाद ट्रिगर हो जाएगा। ये पाँच चार मिनट है, छोटी बन रही है, तो फिर आपका जो आर ई बी बी का बेस रहेगा वो बनेगा आपका ये, फिर आपका आर ई बी बी का मिलेगा, बट वॉल्यूम के साथ डब्ल्यू आर सी मैंडेटरी है, है ना, क्योंकि ये सब जो स्टॉक्स होते हैं ना, यू पी एल आपका डिफेंस सेक्टर के कुछ भारत डायनामिक्स रहेगा, या आपके जो आप बोलोगे कि कुछ फर्टिलाइज़र सेक्टर के स्टॉक्स हो गए, आपके कुछ जो हम बोलेंगे कि मेटल्स सेक्टर के स्टॉक्स हो गए, ये सारे थोड़े बजट सेंसिटिव स्टॉक्स होते हैं, क्योंकि इनमें कुछ ना कुछ आता ही है, उसके वजह से इनमें मूवमेंट मतलब डेफिनेटली आती है। इसलिए आप देखोगे कि बहुत बार जो ऐसे स्टॉक्स है वो बजट के पहले थोड़ा से पंप अप हो जाता है, है ना। ये भी देखिए यूपीएल मार्केट में करेक्शन भी आया तो अभी ये आ, अपने मंथली हाई पे बैठा है, राइट। तो उसका रीज़न क्यों, क्योंकि ये जो भी बजट सेंसिटिव स्टॉक्स है उसमें काफ़ी लोग एक बेट लेने की कोशिश करते हैं कि हाँ चलो ये मूव हो जाना चाहिए, आ, मतलब एक इनमें कुछ इनमें कुछ पॉजिटिविटी आनी चाहिए, पॉजिटिव कुछ न्यूज़ आनी चाहिए। तो इसीलिए जो स्पेशली एग्रीकल्चर रिलेटेड जो सेक्टर के रिलेटेड स्टॉक्स है वो आप देखोगे थोड़ा सा हमेशा थोड़ा सा पंप अप हो जाते हैं, है ना। बाकी ऐसे बैंकिंग सेक्टर वगैरह को इतना कोई ज़्यादा इम्पैक्ट गिरता नहीं है, बट ये जो ये इस टाइम पे इनका मूवमेंट ज़्यादा हो जाता है। एग्रीकल्चर या फिर मेटल्स रिलेटेड कभी कोई ड्यूटी बढ़ा दी, कहीं कुछ आ, उन्होंने कम कर दिया तो उस मेटल सेक्टर को भी डायरेक्ट इम्पैक्ट फिर गिरता है। डिफेंस, एग्रीकल्चर, मेटल्स ये थोड़े बजट सेंसिटिव स्टॉक्स होते हैं।
क्रूड के भी, बट क्रूड का अभी अभी एक दो बजट में उतना कोई ज़्यादा इम्पैक्ट उन पर गिरता नहीं है, क्योंकि वैसे ही वो अलग डिसीजंस होती है। बट पहले इम्पैक्ट गिरता था, बट आजकल अभी उतना इम्पैक्ट दो तीन साल के बजट्स में गिरता नहीं, क्योंकि वो अब जो प्राइजेस है या क्रूड के भी जो प्राइजेस है तो वो आप कितना गिरे या ऊपर भी जा रहे हैं तो भी हमारे प्राइजेस वो मतलब उनको ऑटोनॉमी दे दिए तो वो बढ़ती ही है, वो मतलब पेट्रोल के प्राइजेस बढ़ना ही है उस रेंज में, वो एक्सपेक्टेड रहता है कि कंपनीज़ को प्राइसिंग करने के लिए, तो उस पर इम्पैक्ट नहीं होता। जो गवर्नमेंट कंट्रोल है वो थोड़ा ऑटोनॉमी उन लोगों को मिल गई अभी, तो इसलिए उनका इम्पैक्ट अभी उतना नहीं दिखता है। बट मेटल्स और बाकी के सेक्टर पे आपको ये करना है। यस, फर्टिलाइजर स्टॉक्स तो आपको वहाँ पे दीपक फर्टिलाइज़र आपका हो गया, तो बाकी जो भी आपके fertiliser, Deepak nitrate sorry Deepak fertilisers आपके जो हो गए, तो फिर ये सब stock में डेफिनेटली आपको इम्पैक्ट दे। और ये भी आप देखोगे तो थोड़ा सा इनमें बुलिशनेस आ ही जाता है। आप ये भी देखो बजट के पहले राइज होना स्टार्ट कर रहा है, तो ये टेम्पररी बेसिस पे है ना। अब इसका देखो कितना ये मूव हो रहा है, इसका अगर मूव देखोगे तो देखो साढ़े तीन परसेंट अप है आज, ठीक है। तो वो थोड़ा सा पंप हो ही जाते हैं हर मैक्सिमम केस में। यूपीएल भी पंप्ड अप है, ये भी पंप्ड अप है। ठीक है। फिर एक आपका भारत डायनामिक्स भी पंप्ड अप है अभी 945 के अराउंड रेंज के हाई पे बैठा है। तो जो सेल ऑफ आया था उसका 27 जनवरी को पूरा एब्जॉर्ब हो गया दो दिन में, राइट। तो ये सब चीज़ें आपको दिखने वाली है। तो इसलिए यहाँ पे कैसा है कि ये उतना ज़्यादा चंबल फर्टिलाइज़र भी आपका देखो, देखो चंबल फर्टिलाइज़र का रैली देखो आज, right, you can look at this rally, कितना मूव हो गया, साढ़े चार परसेंट। तो कल बजट तो सब पंप अप होते ही है वहाँ पे, हाँ। तो इसीलिए ये जो रहता है, क्योंकि पोजीशन बना के लोग रख रहे थे कि एक्सपेक्टेड है कि अगले साल इलेक्शन है तो कुछ पॉजिटिव न्यूज़ आएगी, बट आप बजट के डे पे आप बनाओगे तो फिर वो लेट हो जाएगी ना, मूवमेंट पहले से ही इसमें एक्यूमुलेशन थोड़ा चालू हो गया। और ये भी काफ़ी 320 से करेक्शन होके 287 पे आया, अब वापस उसको उस रेंज के हाई पे ले जाने की कोशिश हो रही है। और अच्छे वॉल्यूम्स में, वॉल्यूम्स भी आपका देखोगे तो उसका बहुत तगड़े वॉल्यूम्स में आ रहे हैं। नवीन फ्लोराइड, ये भी वही बजट सेंसिटिव stock ही है, तो अभी तो बिल्कुल भी बजट के पहले तक तो बाय कर, करने का कोई मतलब ही नहीं है।
अच्छा कहाँ गया, हम्म, इसमें नहीं, हाँ नवीन फ्लोराइड आया, ओके वी आई एन है, हाँ ये भी पंप्ड अप है, ये भी फोर थाउजेंड पे है, इसको भी अब बजट के पहले थोड़ा सा बाइंग प्रेशर आ रहा है। ये stock को तो आप, ये ऐसे stock है कि ये पूरे कल के इवेंट के बाद ही मूव होना स्टार्ट हो गई कि क्या है, तो इनमें अगर आपको करना भी है तो भी रिस्क बहुत बड़े रहते हैं stock में। ये हाई रिस्क रिवॉर्ड वाले stock है, क्योंकि अगर आपको ट्रेड भी करना है तो ये थर्टी फोर हंड्रेड का बेस लेना पड़ेगा अगर इसको ट्रेड करना, और अभी ये थर्टी नाइन हंड्रेड पे है, तो रिस्क बहुत बड़ा हो जाता है। तो ये stock पे मतलब अराउंड बारह परसेंट का आपका रिस्क हो जाएगा, ट्वेल्व परसेंट के अराउंड, अगर आप उसको स्टॉप लॉस करके होल्ड भी करना है, अगर अभी बाइंग करनी है तो, राइट, तो थोड़ा बड़ा रिस्क है। एंड जो रिवॉर्ड रहेगा इसको, इसको आप कभी भी बाय करना है तो थोड़ा सा बेस बिल्डिंग होने के बाद जब ब्रेकआउट करेगा वो बेटर रहेगा। और इसने अपना हायर लो भी ब्रेक किया है तो अभी तो बाइंग इसमें नहीं है, राइट। एम एन एम ये स्टेकेम अभी आर ई बी के मोड पे जा रहा है अभी, फिफ्टीन मिनट्स में थोड़ा सा अभी हो गया। यू पी एल में आर ई, इसने भी आर ई बी भी दे दिया है, और TechM भी अभी स्मॉल कैंडल्स उसने बना लिए, one two three four, yes base building अभी उसका स्टार्ट हो गया, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो आज थोड़ा मार्केट अगर साइडवेज रहा तो मूवमेंट नहीं है, तो ये लोग भी अब बेस बिल्डिंग करके वही घूमना चालू करेंगे, है ना, बिकॉज डेफिनेटली अब बहुत ज़्यादा बड़ी पोजीशन साइजिंग लेके नहीं जाते, आ, मतलब जो इंस्टीट्यूशनल रहेगा उसके बाद अब कल का इवेंट क्लियर होगा, उसके बाद ही next they will try to मतलब एक पोजीशंस को कमिट करेंगे, है ना। बाकी इंट्राडे बेसिस पे अगर हमें डब्ल्यू आर सी मिल रहा है तो वो हम ट्रेड करेंगे जैसे हम नॉर्मल ट्रेड करते हैं, बट वॉल्यूम मैंडेटरी होना चाहिए। अगर वॉल्यूम नहीं आ रहा है या कुछ डब्ल्यू आर सी प्रॉपर नहीं बन रही है तो ट्रेड को रिजेक्ट करना ही बेटर होता है। अच्छा एम एन एम में, ओके जस्ट अ मिनट, यस, एम एन एम भी बिल्कुल बेस बिल्डिंग हो रही है उनमें, अच्छी बेस बिल्डिंग हो रही है। तो ये तीन है मतलब अभी के लिए हमारी बीवी के लिए that you can focus on. M N M in fact अच्छा सेटअप है, अगर अच्छे डब्ल्यू आर सी और वॉल्यूम से ब्रेकआउट अगर करेगा या ब्रेकडाउन करेगा तो रिस्क रिवॉर्ड अच्छा दे सकता है। अच्छा, लार्सन के लिए एक मिनट, लार्सन फॉर यस, लार्सन भी कर रहा है, ये भी आप उसको कर सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
काफी सारे स्टॉक्स, मारुति इन्फोसिस है,
हाँ अभी तो बहुत सारे स्टॉक ज़्यादा रहेंगे क्योंकि अभी वही है कि हाँ वो चलता रहेगा टाइम पास वहाँ पे।
फिल्टर आउट
बट वही है वॉल्यूम डब्ल्यू आर सी थोड़ा आज मैं वो मैंडेटरी हो जाता है रूल है ना, वो W R C volume missing है तो छोड़ दो, नहीं तो वो क्या घूमते रहेंगे और फिर वो परेशान वहाँ पे करते रहेंगे।
मस्त।
एल टी ये लार्सन एंड टुब्रो भी बजट सेंसिटिव स्टॉक है, ये भेल कैपिटल गुड्स पे भी कुछ ना कुछ वो लोग अनाउंस करते तो इन पे भी मूवमेंट आती है फिर उसके बाद।
पण ते नॉन क्रिमिलेयर म्हणजे कोणत्याच नावाने देते की कसं देते मग त्याच नावाने देतात नॉन क्रिमिलेयर. नाही क्रिमिनल म्हणजे एक्झामसाठी आपण मी जुन्याच नावाने रजिस्ट्रेशन करेल तर जुन्याच नावाने लागेल त्यांना कशाला सांगायचं म्हटलं.
ठीक है, है ना। तो इसको ऑब्जर्व करो आप, थोड़ा बोरिंग मार्केट हो जाएगा बिकॉज अभी जो है हर जगह वॉल्यूम बहुत कम डिप हो रहे, बैंक निफ्टी नीचे ऊपर में पी डी एच पी डी उधर ही घूम रहा है, कोई उसमें उतना वॉल्यूम आ नहीं रहा है। और इसीलिए वॉल्यूम इंपॉर्टेंट रहता है कि यहाँ पे बैंक निफ्टी का आपको एग्जांपल समझ में आएगा, है ना। ये देखो बैंक निफ्टी, बहुत बार हम ऐसे ट्रेड करते हैं, ये लेवल पे बनाया, ब्रेक किया, देखो इसको जैसे ही दस चालीस को ब्रेक किया, वॉल्यूम नहीं है, मार्केट रिवर्सल हो गया, है ना। या फिर हम ट्रेड करते हैं, अरे चलो ये रेड कैंडल बनाए, चलो सेल करो, और फिर वो वापस ऊपर आ जाता है। तो वो जो है P D H P D L के बीच में जब मार्केट ऐसा डांस कर रहा है तो उसका कोई मतलब नहीं होता, है ना। तो इसलिए वो प्रोसेस इंपॉर्टेंट है। रेफरेंस जोन्स का पर्पस ही ये होता है ताकि ट्रेड को हम एकदम राइट लोकेशन और टाइम पे पकड़ पाए। बीच में कुछ हो रहा है वो वर्थलेस है, यूजलेस है वो हमारे लिए, कोई मतलब नहीं है, है ना। और इनको स्ट्रैडल स्ट्रैंगल बनाया उनके लिए फिर अगर प्रॉफिट मिल रहा है तो करो। वैसे आप प्रीमियम का डीके भी उतना नहीं होने वाला है क्योंकि कल ही होगा वो जो होगा। आज, आज मार्केट में सब स्टेगनेंसी रहेगी, टुमारो एक्शन फिर काफ़ी होगा। तो कल हम फिर try to extend the live session हम करेंगे टिल एक बजे तक, डेढ़ दो बजे जब तक वो बजट रहेगा अपना। उसका मोमेंट एक बार क्लियर हो गया उसके बाद क्या है तब तक विल डू, ठीक है। चलो फिर आज का यहीं पे, हाँ
एंड अगेन लाइक, uh, uh, किन्होंने यदि ट्रेड करके प्रॉफिट बनाया है तो अपना जो भी गेम चेंजर में आईडी दिया है, टेलीग्राम आईडी, उस पर अपने प्रॉफिट्स के स्क्रीनशॉट शेयर कर दीजिए।
हम्म यस, एंड फर्स्ट फेब का आई गेस कल लास्ट डेट है ना कंप्लीट प्रेडिक्शन का, हाँ
Yes yes, tomorrow is the last date for registration.
Yes okay चलेगा,
और एक और डाउट है इसमें किसी ने डाला हुआ है, how to find TechM in beginning itself, it is only following, it is only like following them always और सेक्टर वाइज। सो ऐसा कुछ नहीं है कि हमारा हम बिगिनिंग से फॉलो करते हैं, वो बस हमारे, अ, जो अपना अलर्ट्स आते हैं, हमने उस सिस्टम बना रखा है, उसके through we use to get the कि कौन से स्टॉक सेटअप, अ, वो बन रहा है, तो हम उस हिसाब से देखते हैं।
यस यस, वो सारे हमारे अलर्ट्स, अ, वहाँ पे मतलब है तो बने हुए हैं एक्टिव, आर ई बी के एक्टिव है, स्विंग के एक्टिव है, दिल्ली के है, तो उसके हिसाब से ही देन वी स्टॉक वहाँ पे सेलेक्ट करते हैं। चार्ट आपको देखना पड़ता है डेफिनेटली, आपको ऐसे वो बाई सेल नहीं बताएगा, चार्ट आपको देखना पड़ेगा, बट आपको एक बार चार्ट लेवल्स पता है, हार्डली उसके एक मिनट या दो मिनट से ज़्यादा नहीं लगेंगे, है ना।
ये स्टार्ट
इसीलिए आपको कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग क्लियर रखना इंपॉर्टेंट है, क्योंकि वहाँ पे फिर आप जब प्रैक्टिकल पे आते हो तो आपका टाइम जो एनालिसिस का होता है बहुत रिड्यूस हो जाता है, है ना।
हम्म, जरूर।
चलो ठीक है फिर, है ना, कल मिलते हैं बजट डे
यस,
Yes yes, चलेगा।
पे।
थैंक यू।
चलो देन, है ना, होप यू लर्न समथिंग। और जिनको प्रॉफिट आया वहाँ पे वो आया, you can share with us those who made money from the logic that we discussed. And कल तो मज़ा आएगा, है ना। तो will then connect at same time nine fifteen tomorrow. चलो बाय बाय।